सो, हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। तो यहाँ पे ये आपने अभी देखा यार, मैं बैक पे टैप कर रहा हूँ और यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले जा रहा है। और ये फीचर एक यार आईओएस का बैक टैप की फीचर करके नाम है इसका, बैक गेस्चर्स करके नाम है, जहां पे आप बैक पे टैप करते हो और आपका यहाँ पे यार जो भी आपने इस चीज पे सेट कर रखा हो वो चीज यहाँ पे यूज हो जाती है। Thanks to यार हमारे एक्सजीए के डेवलपर लोगों को जिन्होंने इस चीज को पोर्ट कर लिया है सक्सेसफुली एंड्रॉइड के लिए, और ये आने वाले दिनों में गूगल पिक्सल डिवाइसेस में आने वाला है, उससे यहाँ पे इसको पोर्ट करके यहाँ पे दिया गया है। आप इस चीज से बहुत सारी चीज अलग-अलग यहाँ पे कर सकते हो। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे रेड कलर का बटन जरूर से दबा दीजिएगा। अब यहाँ पे ये फीचर किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में आप यूज कर सकते हो, किसी भी, लिटरली मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, देख रहे हो रेडमी नोट 8 प्रो में। ऐसा इसमें कोई सेंसर बैक वगैरह में नहीं है, लेकिन ये यहाँ पे एक तरीके से वर्क करता है बैक में अगर आप टैप करते हो। इस एप्लीकेशन का नाम है Tap Tap, आप यहाँ पे देख सकते हो, लिटरली नाम ही Tap Tap है। आप इसको यहाँ पे ओपन करोगे और यहाँ पे देखो एक्शंस का ऑप्शन आता है। अगर मान लो मुझे यहाँ पे स्क्रीनशॉट की जगह कैमरा लॉन्च करना है, जैसे ही मैं बैक में टैप करूंगा यहाँ पे ये कैमरा को लॉन्च कर देगा। तो ये इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। इवन अगर आप मान लो अभी आपको असिस्टेंट को करना है, गूगल असिस्टेंट को बैक में दो बार टैप करना है और आपका असिस्टेंट का भी ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। मैं और कुछ नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे कहीं से किधर से भी कुछ टैप नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ मैं बैक पे टैप कर रहा हूँ और आप देख सकते हो ये एक्शन यहाँ पे चलने लगा है। तो ये काफी कूल, काफी कूल चीज यहाँ पे देखने को मिलती है। यहाँ पे कैसे इसको यूज करना है, इंस्टॉल करना है, वो आपको मैं जल्दी से यहाँ पे दिखा देता हूँ मेरे दूसरे फोन में। तो यहाँ पे ये दूसरा फोन देख सकते हो। उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, एक apk का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, आपको जाना है उस apk को डाउनलोड करके अपने फोन के अंदर सेव कर लेना है। APK का नाम आपको देखने को मिल जाएगा tap tap zero one alpha. फिलहाल एकदम स्टार्टिंग का यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। धीरे धीरे इसके अंदर काफी सारे नए नए फीचर्स भी आपके ऐड होंगे। फिलहाल तो अभी कुछ ही फीचर्स यहाँ पे और कुछ ही एक्शंस यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। इंस्टॉल होने के बाद आपको इसको ओपन करना है। ओपन करते ही सबसे ऊपर आपको देखने को मिलेगा कि एक्सेसिबिलिटी सर्विस डिसेबल है। सबसे पहले तो आपको इसको जाना है और इसको एक्सेसिबिलिटीज की यहाँ पे परमिशन देनी है, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा Tap Tap. आपको यहाँ पे इसको ओके कर देना है और आपको सारी परमिशन यहाँ पे इसकी अलाउ कर देनी है। बस ये एक ही परमिशन अलाउ करनी है। उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे दूसरा ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है गेस्चर्स का। तो यहाँ पे गेस्चर्स डिवाइस मॉडल आप चूज कर सकते हो। मान लो यहाँ पे ऑटोमेटिकली पिक्सल थ्री एक्सएल चूज है। अगर आपका बाई चांस वर्क नहीं कर रहा है तो आप इसको चेंज भी कर सकते हो, तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और देख लो मैंने अभी टैप करा है और ये कवर भी लगा हुआ है इसके ऊपर, तब भी ये चीज वर्क करती है। और आप सेंसिटिविटीज को भी आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। उसी के अलावा नीचे आप आओगे तो यहाँ पे अब आपको ये एक्शंस देखने को मिलता है। आप इसको पढ़ सकते हो। एक्शंस में ही यहाँ पे आपके जो कमांड है, जो भी चीज आपको ओपन करनी है उसको आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो ऐड एक्शंस में आप देख सकते हो कि लॉन्च करना है आपको कोई चीज, तो लॉन्च में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा launch an app, Google Assistant, या लॉन्च आपका कैमरा। अगर आप ऐप में यहाँ पे करते हो तो कोई भी ऐप आपको ओपन करना हो, कोई भी ऐप आपके लिए वो ओपन यहाँ पे हो जाएगा। मान लो यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ गैलरी, और यहाँ पे आप देखोगे कि आपको ये तीन तरीके के अलग अलग देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहला वाला आपको लॉन्च असिस्टेंट है। मान लो ये वर्क नहीं करता है तो ये दूसरे पे शिफ्ट हो जाएगा, दूसरा वाला भी वर्क नहीं करेगा तो तीसरे पे शिफ्ट हो जाएगा। तो ये इस तरीके के आपको एक्शन मिलते हैं। लेकिन अगर आपको सबसे ऊपर वाला ये लॉन्च ऐप चाहिए तो आपको इसको ऊपर रखना होगा। अब यहाँ पे मैं डबल टैप करता हूँ और देख लो यहाँ पे गैलरी यार ऑटोमेटिकली ओपन हो गई है। फिर से आपको दिखाता हूँ अगर विश्वास नहीं है तो देख लो यार क्या मैजिक है ये आपको देखने को इसके अंदर मिलता है और काफी कूल यहाँ पे ये लगता है। उसी के अलावा नीचे आप आओगे तो ये गेट्स देखने को मिलते हैं, मतलब दरवाजे। यहाँ पे आप दरवाजा बंद कर सकते हो या खोल सकते हो। मतलब ये है कि आप इस एक्शन को बंद कर सकते हो जब आपका डिस्प्ले ऑफ हो तब ये आपका वर्क ना करे, या यूएसबी से आपने कनेक्ट कर रखा हो तब ना वर्क करे, कॉल से कनेक्ट कर रखा हो तब ना करे, या चार्जिंग के टाइम हो तब ना करे। आप इसको बंद चालू यहाँ पे कर सकते हो। उसी के अलावा और भी अलग अलग आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो और आने वाले दिनों में और भी चीजें यहाँ पे इसके अंदर ऐड होगी धीरे धीरे, जिसको आप यहाँ पे देख पाओगे। और उसी के अलावा आपको यहाँ पे फीडबैक का भी ऑप्शन मिलता है कि आपको वाइब्रेशन चाहिए कि नहीं चाहिए, ये सब चीज भी आप इसमें यहाँ पे जाके कर सकते हो। तो ये फिलहाल एक काफी कूल ऐप आपको देखने को मिलता है जो कि अभी फिलहाल अर्ली बीटा स्टेज में है और काफी परफेक्टली यहाँ पे वर्क कर रहा है। किसी भी आपके एंड्रॉइड डिवाइस में हो तो उसमें वर्क करता हुआ आपको ये मिल रहा है। तो आप जाके इसको चेकआउट कर सकते हो और एक्सडीए के आपके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का भी, आप जाके उसको भी चाहिए देख सकते हो। और ध्यान रखना अगर आप MIUI में हो तो इस ऐप को लॉक कर देना। आई थिंक ये अगर आप लॉक नहीं करोगे तो मोस्टली वर्क नहीं करेगा। ये MIUI का ही दिक्कत है, लेकिन देख सकते हो MIUI की ही दिक्कत यहाँ पे रहती है। लेकिन आपको यहाँ पे लॉक करके आप इसको देख सकते हो, ईजिली वर्क करेगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं आएगी। तो फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, और थैंक्स टू लूसीफर भाई आज जिन्होंने जल्दी से मुझे यहाँ पे बताया इसके लिए। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, see you in next video. जाओ दिखाओ बताओ कौन सा एक्शन आप यहाँ पे ज्यादा पसंद करते हो इसके अंदर। Take care, bye.